Class fourth chapter number four T two का आज हम पढ़ेंगे sun air water and weather. Sun air water and weather होता क्या है? Sun air water and weather, पहले सबसे पहले वेदर होता क्या है? वेदर हम कहते हैं जो day to day condition atmosphere की चेंज होती है उसको हम वेदर कहते हैं। टाइम टू टाइम जो कंडीशन चेंज होती है, प्लेस टू प्लेस जो कंडीशन चेंज होती है उसको हम टाइम कहते हैं, उसको हम वेदर कहते हैं। अब day to day condition change कैसे होती है? फ़र्ज़ करो जो आज का दिन था वो सनी डेज थे, अच्छे दिन थे, धूप निकली हुई थी, लेकिन सुबह जब हमने देखा वहाँ बारिश थी। लेकिन आज का और कल का जो टेम्परेचर था उसमें बहुत वेरिएशन थी, बहुत डिफरेंस थी। हम कहते हैं कल का वेदर अलग था, आज का वेदर अलग है। अगर हम टाइम टू टाइम बात करेंगे, अब देखो सुबह के टाइम, फ़र्ज़ करो सुबह के टाइम बारिश हुई थी, लेकिन जो ही दस बज गए या बारह बज गए धूप निकल आई, तो टेम्परेचर में वेरिएशन आई, इसका मतलब वेदर चेंज हुआ। वेदर में भी time time to time weather change हुआ। प्लेस टू प्लेस, एक जगह से दूसरी जगह आप जाओगे आपके टेम्परेचर में थोड़ी सी वेरिएशन होगी, या थोड़ा सा कम होगा या थोड़ा सा ज़्यादा होगा। इसको हम कहते हैं वेदर। जो day to day atmospheric condition को चेंज करे उसको हम वेदर कहते हैं। लेकिन दूसरा होता है सीज़न। सीज़न जो होता है वो सीज़न जो वो कुछ महीनों के लिए होता है। उन सी, एक सीज़न में हज़ारों बार वेदर चेंज होता है, लेकिन सीज़न तो अपने वो महीने, जैसे आज का समर चल रहा है, आजकल तो विंटर तो आएगा ही नहीं, क्योंकि आज समर है तो समर के ये जो चंद महीने हैं इन गुजर जाएंगे, उसके बाद फिर विंटर लगेगा, क्योंकि लेकिन इस समर में भी वेदर तो चेंज होगा, बहुत बार चेंज होगा, लेकिन सीज़न तो एक ही चल रहा है, समर का सीज़न चल रहा है। इसी तरह कहते हैं चाहे वो मानसून सीज़न हो चाहे वो विंटर सीज़न हो, लेकिन वेदर तो चेंज होता रहता है। लेकिन अब सन एयर वाटर कुछ ऐसे फैक्टर्स है जो इस वेदर को चेंज करते हैं। जैसे सन एक है, ये भी वेदर को चेंज करता है, विंड होती है वो भी वेदर को चेंज करती है, और बहुत सारे हैं जैसे टेम्परेचर है वो वेदर को चेंज करता है, रेन है वो वेदर को चेंज करती करता है। तो ये कुछ फैक्टर्स हैं जो वेदर को चेंज करते हैं। अब वेदर आपको समझ आया हो, होगा। Weather simply day to day change in the atmosphere at a given place and time is called as weather. Weather उसी को हम कहते हैं जो डे टू डे या आवर टू आवर या प्लेस टू प्लेस या time to time atmospheric condition को चेंज करे, उसको हम वेदर कह सकते हैं, उसको हम वेदर कहते हैं। तो अब आगे हम पढ़ेंगे बुक में क्या लिखा है। Weather is a day weather is day to day change in the atmosphere at a given place and time. कहते हैं वेदर होता है चेंज जो एटमॉस्फेयर में होती है as place at a given place and time, किसी गिवन प्लेस पे और वहाँ के टाइम पे जो एटमॉस्फेरिक चेंज वहाँ पर होगी। फ़र्ज़ करो इस वक्त हम जहाँ पर है, फ़र्ज़ करो मैं इस वक्त BANIHAL में हूँ, यहाँ पर Time to time weather change होगा। सुबह का टेम्परेचर अलग था, दोपहर का अलग होगा, शाम का अलग होगा, रात का अलग होगा। इसका मतलब वेरिएशन आती है वेदर में। वेदर तो एक जैसा नहीं रहता है, सुबह जैसे सुबह का है वैसे तो एक बजे का वेदर नहीं ना रहेगा। तो वेदर में चेंज, कंडीशन तो चेंज, वेदर की कंडीशन चेंज होगी, लेकिन सीज़न एक ही होगा, तो लेकिन वेदर चेंज होगा। वेदर हम उसी को कहते हैं। Weather can be hot और कोल्ड। वेदर गर्म भी हो सकता है और ठंडा भी हो सकता है, ठीक है, क्योंकि वेदर चेंज होता रहता है। ये कभी कभार हार्ड भी हो सकता है और कभी कभार कोल्ड भी हो सकता है। ड्राई और वेट, ड्राई भी हो सकता है, वेट भी। क्लियर और क्लाउड्स, क्लियर भी हो सकता है, क्लाउड्स। काम और स्टॉर्म, स्टॉर्मी, ये दोनों हो सकते हैं। स्टॉर्म, ये वेदर में हॉट भी हो सकता है, कोल्ड भी हो सकता है, ड्राई भी हो सकता है, वेट भी होता है, क्लियर भी हो सकता है, क्लाउड्स भी होता है। वेदर ये सब कुछ हो सकता है, ठीक है। It can, it keeps change from time to time. कहते हैं ये चेंज होता रहता है टाइम टू टाइम, जो ही टाइम गुजरता है ये टाइम टू टाइम चेंज होता रहता है। सुबह के टाइम अलग वेदर था, इस टाइम अलग वेदर है, टाइम टू टाइम ये चेंज होता रहता है। What causes the weather to change, कहते हैं अब कौन से काजेज होते हैं जो वेदर को चेंज करते हैं। Let's know. पहला पार्ट है sun and weather. Sun and weather क्या होता है? You, you have already studied that the part of earth facing the sun has day and the other part has night. कहते हैं आपने ये ऑलरेडी पढ़ा होगा, सुना भी होगा और पढ़ा भी होगा, जो पार्ट ज़मीन का सन की तरह होता है वहाँ पर दिन होता है, और जो अदर पार्ट ज़मीन का होता है जो सन की तरह नहीं होता है वहाँ पर रात होती है। आपने ऐसा सुना होगा कि पूरे दुनिया में आ, इस वक्त यहाँ पर फ़र्ज़ करो यहाँ पर दिन है, लेकिन कुछ ऐसे कंट्रीज़ होंगी जहाँ पर रात होगी। क्यों? क्योंकि इसका मतलब इस वक्त अर्थ का ये वाला फेस सन की तरह है और जो दूसरा फेस है वो सन की तरह नहीं। इस तरह से वहाँ से वहाँ नाइट है और यहाँ डे है। Thus the rotation of earth on its axis called the day and night. कहते हैं जो ये रोटेशन होती है अर्थ की अपने एक्सीज पे, अपने पाथ पे, उसी की वजह से ये दिन और रात गुजरते हैं, ठीक है। आगे, You know the earth revolves around the sun and one half of the close to the sun while the other half is away from it. कहते हैं you have know that the earth revolves round the sun. कहते हैं आपने ज-, आपको जा-, पता होना चाहिए जो अर्थ होती है वो रिवॉल्व राउंड द सन करती है। जो अर्थ करती है revolve round the sun, one half of the, one half of its close to the sun. कहते हैं एक हाफ अर्थ का इस रिवॉल्व करने में, इस घूमने में एक हाफ सन के नज़दीक चला जाता है, लेकिन to the sun while the other half is away from it. लेकिन जब एक हिस्सा सन के नज़दीक चला जाता है, जो अर्थ का दूसरा हिस्सा होता है वो इसके दूर, अवे फ्रॉम इट, वो इसके दूर चला जाता है, ठीक है। जिस वक्त ये अर्थ ज़मीन के इस जो इस वक्त ये ज़मीन सन के इर्द गिर्द घूमती है, उस वक्त क्या होता है, उस वक्त होता है कि ज़मीन का एक हिस्सा सन के नज़दीक चला जाता है एक टाइम पर, लेकिन जो दूसरा हिस्सा होता है वो सन के दूर चला जाता है, जैसे आपके डायग्राम पे यहाँ पर दिखाया गया है, ठीक है। कहीं जगहों पर ये दूर बताया गया है, कहीं जगहों पे नज़दीक।
The part of earth that is close to the sun has warmer and the longer day. कहते हैं जो हिस्सा ज़मीन का सन के नज़दीक आता है वो दिन, वो वाले, उस वाले हिस्से में उन दिनों गर्मी होती है, warmer day and long days, और बहुत लंबे दिन होते हैं। कौन से दिन, कौन से दिन लंबे होते हैं और कौन से दिन गर्म होते हैं? जिस जो वाला हिस्सा ज़मीन के, ज़मीन का सन के नज़दीक आएगा उस वाले हिस्से में गर्मी भी होती है और लंबे दिन भी होती है। So it is summer in the part of earth. कहते हैं उसको हम इस ज़मीन पे समर कहते हैं, वो इस ज़मीन का हिस्सा, तब हम उसको क्या कहते हैं? आजकल यहाँ पर गर्मियों का मौसम चल रहा है, समर चल रहे हैं, ठीक है। आगे the part of the earth away from the sun has a cooler and the shorter days. कहते हैं वो वाला हिस्सा ज़मीन का जो सन के दूर थोड़े से अवे होता है, थोड़ा सा दूर होता है, वो वाला हिस्सा ज़मीन का जो सन के थोड़ा सा दूर होता है वो कूलर होता है एज द शॉर्टर डेज, वहाँ पर ठंडी होती है और वो छोटे दिन, छोटे दिन होते हैं। So it is winter in the part of the earth, in this, in this part of the earth. कहते हैं उसको हम विंटर कहते हैं, इस ज़मीन पे वो सर्दियों वाले सीज़न होते हैं उसको हम विंटर कहते हैं, ठीक है। Thus the rotation of earth causes change in the season. कहते हैं इसी रोटेशन ऑफ द अर्थ को हम, Thus the rotation of earth causes change in the season. इसी रोटेशन की वजह से चेंज होती है सीज़न, जो साल के सीज़न चेंज होते हैं वो इस रोटेशन की वजह से होते हैं, ठीक है। कभी कभार विंटर आता है, इसका मतलब इस वक्त वो वाला हिस्सा ज़मीन सन के दूर है, तो फिर जब समर आता है इसका मतलब ये वाला हिस्सा अब सन के नज़दीक चला गया। तो इस वजह से, इस रोटेशन की वजह से हमारे यहाँ क्या क्या आते हैं, सीज़न चेंज होते रहते हैं। जितने भी साल के चार सीज़न चेंज होते रहते हैं वो इसी रोटेशन की वजह से चेंज होते रहते हैं, ठीक है। We reach to conclusion that during a season the weather change from day to day and sometimes from hours to hour. कहते हैं इसी कंक्लूजन से, इसी सीज़न को पढ़ने से, इस सीज़न में भी वेदर चेंज होता रहता है, टाइम टू टाइम भी and day to time day भी चेंज होता रहता है, ठीक है। हर घंटे के बाद वेदर चेंज होता रहता है, ठीक है। अब है पहला part, effects of the sun on wind. Effects of the sun on wind. The heat of the sun cause the wind to blow. कहते हैं जो सन की गर्मी होती है, हीट करती है, उससे विंड ब्लो करती है। The sun heats up the air. कहते हैं जब सन हायर को ही एयर को हीट अप करता है, क्योंकि जब सन की रे ज़मीन पे पड़ती है वो एयर को भी हीट अप करता है। Air heat, air after heating air, जब एयर हीटिंग होता है, जब वो हीट अप होता है, बिकम्स लाइटर, तब जाके जब हवा को गर्मी गर्म होता है, हॉट होता है, वो लाइटर बन जाता है, उसका वज़न जो होता है वो कम, चला जाता है, किसका? एयर का वज़न कम हो जाता है एंड राइज अप, और उसके बाद वो राइज अप होना स्टार्ट होता है। जब उसका वज़न कम होता है तो वो ऊपर उठना स्टार्ट होता है। The cooling air from the surrounding, लेकिन उसी के साथ जो ठंडी हवा उसके इर्द गिर्द उसके सराउंडिंग होती है, हमारे सराउंडिंग होती है, विच इज़ हैवियर, वो तो हैवियर होती है क्योंकि उसमें तो वो तो हॉट नहीं ना होती, उसको हीटअप नहीं किया होता है, वो हॉट नहीं होती है। Moves in to fill the empty space, कहते हैं वो चला जाता है उस एम्प्टी स्पेस पे जहाँ पर वो लाइटर हवा, lighter air, hot air rise up होती है, वहाँ पर वो कूल एयर फिर चली जाती है। ठीक है, Effects on the sun on wind, ये था। क्या कह रहा है? कह रहा है कि सन की वजह से जब एयर हीट अप हो जाता है, फिर से मैं बता रहा हूँ, सन की वजह से जब एयर हीट अप हो जाता है और वो हीट अप होने के बाद क्या होता है, उस एयर में वज़न जो होता है लाइटर हो जाता है एंड लाइटर होने के बाद वो राइज अप होना स्टार्ट होता है। लेकिन जो हमारे सराउंडिंग वहाँ के उस सराउंडिंग कूल एयर ठंडी हवाएँ होती है वो तो हैवियर होती है, वो चली जाती है, फिल करती है उस एम्प्टी स्पेस से को जहाँ से वो लाइटर हवा ऊपर उड़ जाती है, राइज अप होती है। ठीक है, ये था effects of sun on wind. अब है दूसरा effects on sun on effects of the sun on water. अब वाटर पे ये कैसे इफेक्ट करता है सन, ठीक है, विंड पे तो हमने पढ़ा कैसे इफेक्ट करता है, विंड पे ये कैसे इफेक्ट करता है, क्योंकि ये जब उसको हीट अप करता है वो राइज अप चली जाती है, फिर जितनी भी हैवियर हवा होती है, कूल हवा होती है, वो वहाँ पर चली जाती है। लेकिन अब वाटर पे ये कैसे इफेक्ट करता है sun? You know that the clouds bring us rain, कहते हैं आप जानते होंगे क्लाउड्स की वजह से रेन पड़ती है। आपने सुना होगा या जब भी आसमान पे बादल छा जाते हैं हम कहते हैं कि आज बारिश होने वाली है, क्योंकि आसमान पे हम बादल देखते हैं तो उसकी वजह से हम कहते हैं आज बारिश होने वाली है। However these clouds are form, कहते हैं ये clouds, however sorry how are these clouds formed, ये क्लाउड्स कैसे बन जाते हैं? The heat of the sun changes water into water, कहते हैं सन की हीट से वाटर जो होती है वो चेंज हो जाती है वाटर वेपर से। फ़र्ज़ करो अभी हमने जब सन की रेज पानी पे गिरती है, पानी गर्म होने के बाद वहाँ से भाप उठना स्टार्ट होता है, उसी को हम वाटर वेपर्स कहते हैं। वो जब ऊपर चले जाते हैं उन्हीं से क्लाउड्स बनते हैं, फिर वही क्लाउड्स हैवी हो जाते हैं और वो नीचे बारिश की शेप में नीचे गुजर, और कभी कभार वो स्नो की शेप में भी नीचे गिरते हैं। ठीक है, जब एटमॉस्फेयर भी एक्सट्रीम कोल्ड होगा तो उसकी शेप में भी नीचे आते हैं, स्नो की शेप में। ठीक है, तो आप क्या कह रहा है, कह रहा है क्लाउड्स की वजह से जब सॉरी जब हीट होती, सन हीट अप करता है पानी को, तो वहाँ से वाटर वेपर्स उड़ जाते हैं। This water vapours rise and from clouds, कहते हैं वो वाटर वेपर्स ऊपर चले जाते हैं और क्लाउड्स बनते हैं। ठीक है, और उन्हीं से क्लाउड्स बनते हैं। The clouds fall in form the drops when they become very heavy, कहते हैं वो क्लाउड जब ऊपर चले जाते हैं उनको फिर वहाँ बनता क्या है, टिन्नी ड्रॉपलेट्स ऑफ वाटर, छोटे छोटे पानी के कतरे इनको ऊपर बन जाते हैं एंड बिकम्स वेरी हैवियर। और जब वो पानी के कतरे हैवी हो जाते हैं, भारी हो जाते, वाटर वेपर्स फॉल स्नो कहते हैं, और वो फिर नीचे भी गिरते हैं, लेकिन water vapours fall as snow, कभी कभार वो वाटर वेपर स्नो की शेप में नीचे आते। क्यों?
When the atmosphere is extreme cold. लेकिन जब नीचे एटमॉस्फेयर बहुत ठंडा विंटर के सीज़न चलते हो, होंगे तो फिर वो स्नो की, क्योंकि बाहर ऊपर से जब वो नीचे गिरते, नीचे भी एटमॉस्फेयर ठंडा होता है, बहुत ठंडा होता है, तो वो स्नो की शेप में नीचे गिरते हैं, ठीक है। <clears throat> ये था sun on water. Sun water पे कैसे इफेक्ट करता है, वो सन वाटर पे, सन की रेज जब पानी पे गिरती है, फिर से मैं बताऊंगा, सन की रेज जब पानी पे गिरती है तो वहाँ पर पानी हीटअप होता है और वहाँ से वाटर वेपर्स उठना स्टार्ट हो जाते हैं, वही आसमान पे चले जाते हैं और उन्हीं के क्लाउड्स बनते हैं, ठीक है। अब है आगे एयर। एयर होता क्या है? We are surrounded by the air, we are surrounded by air which contains water vapour, germ, smoke and dust. आगे कहते हैं we are surrounding by air which contains water. कहते हैं हम ये हमारे इर्द गिर्द बहुत सारा एयर होता है, एयर बना होता है मिक्सचर ऑफ गैसेस, बहुत सारे गैसेस का एयर बना होता है और उसके साथ साथ विच कंटेन्स वाटर वेपर्स भी उसमें होते हैं, जर्म्स भी होते हैं, स्मोक भी होता है, डस्ट भी होता है। The earth is surrounding, the earth is surrounding by the thick layer of air, moving thick layer of air moving air is called the wind. और इसके साथ साथ कह रहे हैं जो हमारे अर्थ में, हमारे इर्द गिर्द थिक लेयर ऑफ एयर की, थिक लेयर एक बनी होती है एयर की, और जब एयर मूवमेंट करता है, मूव करता है, उसको हम कहते हैं विंड। मूविंग एयर को हम विंड कहते हैं, ठीक है। Fast and storm winds can cause a storm कहते हैं। लेकिन जब वो विंड्स पहले जब हवा मूव, हवा मूवमेंट, एयर मूवमेंट करेगा तो उसको हम विंड कहते हैं, लेकिन जब विंड मूवमेंट लहरती, विंड ब्लो करती है तो जब एयर ब्लो करेगा तो हम विंड कहेंगे, लेकिन जब विंड ब्लो करेगा तो हम स्टॉर्म कहते हैं। And storm can cause very damage, वो बहुत सारा डैमेज करता है स्टॉर्म, वो प्लांट्स को अपरूट करके निकालता है, मतलब कि जड़ों से ही, जड़ों से ही निकालता है, बिल्डिंग्स को गिरा देता है और बहुत सारा नुकसान करता है। अब है आगे लैंड एंड सी ब्रीज, ठीक है। एयर हमने पढ़ा, air is a mixture of gas and contains various gases, और बहुत सा, उसमें बहुत सारे गैसेस होते हैं and which contain water vapour, water vapours भी होते हैं, जर्म, स्मोक एंड डस्ट, और ये सारी चीज़ें एयर में होती है। और एयर जब ब्लो करता है उसको हम विंड कहते हैं, और विंड जब ब्लो करता है उसको हम स्टॉर्म कहते हैं, ठीक है। अब है लैंड एंड सी ब्रीज, पहले लैंड एंड सी ब्रीज, फिर हम उसको sea breeze and land breeze को अलग अलग से पढ़ेंगे, पहले दोनों को एक साथ। The earth consist of land and water, कहते हैं जो ज़मीन है वो उस पर आधा हिस्सा पानी का भी है और कुछ हिस्सा वाटर का भी, कुछ हिस्सा पानी का भी है और कुछ हिस्सा लैंड का, ज़मीन का ड्राई भी है, ठीक है। दोनों है उस पर, ज़मीन भी है और वाटर भी है, उसमें लैंड भी है और खुश्क भी है और पानी भी है। The sun rays falls both on land and water, कहते हैं जब ये सन की रेज इन दोनों जगहों पे पड़ती है, लैंड पे भी पड़ती है एंड वाटर पे भी, खुश्क पे भी पड़ती है और पानी पे भी पड़ती है। The land heats up faster than water during the day. कहते हैं लेकिन जो ज़मीन होती है वो बहुत जल्दी हीट अप हो जाती है as compare to the water during the day. कहते हैं दिन में जब सन की रेज ज़मीन पे और पानी पे पड़ती है, लेकिन सबसे पहले गर्म कौन हो जाता है? ज़मीन, लैंड सबसे पहले गर्म हो जाती है as compare to water. Water बाद में गर्म हो जाता है। ड्यूरिंग द डे, दिन के टाइम सबसे पहले ज़मीन गर्म हो जाती है, उसके बाद पानी का हीट अप हो जाता है, ठीक है। Also it cools down faster than the water at night. कहते हैं लेकिन रात में सबसे पहले ठंडा कौन हो जाता है, ठंडी कौन हो जाती है? ज़मीन ही सबसे पहले ठंडी हो जाती है और उसके बाद पानी ठंडा हो जाता है, ठीक है। कहते हैं, फिर से मैं बताऊंगा, कहते हैं जब सन की रेज ज़मीन पे और पानी पे पड़ती है, सबसे पहले लैंड हीट अप हो जाता है, उसके बाद वाटर हीट अप हो जाता है, लेकिन दिन में। लेकिन रात में क्या होता है, रात में सबसे पहले ठंडी भी ज़मीन ही हो जाती है और उसके बाद पानी ठंडा हो जाता है, ठीक है। Due to the difference between heating and cooling. कहते हैं ये इनकी एक डिफरेंस बिटवीन है हीटिंग एंड कूलिंग की। Sea breeze and land breeze are formed. Thus the sea breeze and land breeze are formed. अब पहला सी ब्रीज होता क्या है? The land heats up more quickly than the sea during the day. कहते हैं आपने अभी पढ़ा और आपको पता होना चाहिए, जो लैंड, जो ज़मीन होती है वो बहुत जल्दी हीट अप हो जाती है, क्विकली हीट अप हो जाती है दिन में as compare to the sea. Sea की वजह सबसे पहले अगर सन की रेज ज़मीन पे भी पड़ेगी और सी पे भी पड़ेगी, सबसे पहले गर्म कौन हो जाएगा? लैंड, उसके बाद हो जाएगा सी दिन के वक्त। The air the air above the hot land also get heated. कहते हैं लेकिन जब सन की रेज ज़मीन पे पड़ती है वो हीटअप हो जाती है, लेकिन जो हवा उस ज़मीन के ऊपर होती है, हवा तो वहाँ होगी ज़मीन के ऊपर, कहते हैं वो भी हीटअप हो जाती है, वो हवा भी हीटअप हो जाती है। लेकिन जब वो हवा हीटअप हो जाती है, हमने अभी पढ़ा जब एयर हीटअप हो जाती है तो उसका वज़न लाइटर हो जाता है, कम हो जाता है, हो जाता है ना, सो इट राइज अप। वही कह रहा है, कह रहा है this hot air is lighter. कहते हैं जब वो एयर हीटअप हो जाती है और वो लाइटर बन जाती है, सो इट राइज अप, वो ऊपर उठना स्टार्ट हो चली जाती है, ठीक है। Cooling air from the sea, लेकिन कहते हैं जो कूल एयर उस ज़मीन पे होती है, rushes to takes its place, वो जल्दी से उस जगह पर जाती है जहाँ पर वो हॉट एयर, लाइटर एयर ऊपर चली जाती है, ठीक है। Thus the wind blows from the sea to the land. कहते हैं इसी तरह से विंड ब्लो करती है सी से to the land during the day. This is called the sea breeze. इसी को हम सी ब्रीज कहते हैं, ठीक है। अब है दूसरा लैंड ब्रीज। लैंड ब्रीज क्या होता है? सी ब्रीज आपको समझ आया होगा। सी ब्रीज कह रहा है कि ज़मीन जल्दी से गर्म हो जाती है दिन में, लेकिन जो ज़मीन, जो वाली ज़मीन जल्दी से गर्म हो जाती है ज़मीन में, कोई भी जिस ज़मीन पर सन की रेज पड़ेगी, लेकिन जो उसके ऊपर एयर होती है वो भी ऑटोमेटिकली गर्म हो जाती है। लेकिन जब एयर गर्म हो जाती है तो उसका वज़न कम हो जाता है और वो ऊपर भाप की शेप में ऊपर उठना स्टार्ट करती है, ठीक है, वो ऊपर चली जाती है, राइज अप करती है।
लेकिन जो ठंडी हवाएँ होती है वो उनकी जगह एम्प्टी स्पेस को फिलअप करती है, ठीक है। इसी को हम कहते हैं सी ब्रीज। लैंड ब्रीज क्या होता है? At night the land cools down faster than the sea. कहते हैं रात में क्या होता है, लैंड जो होती है वो जल्दी ठंडी भी हो जाती है as compare to sea. Sea बाद में ठंडा हो जाता है, ठीक है। The so the sea is warmer than the land. इसका मतलब रात में सी वार्मर होता है लैंड से, ठीक है। The hot air above the sea rise, कहते हैं जो हॉट एयर होती है, जो एयर होती है इस सी के ऊपर, वो भी तो हॉट होती है, वो भी तो गर्म होती है, और उसके बाद वो राइज अप करती है। जब वो एयर हॉट होगी इसका मतलब उसका वजन कम होगा और वो राइज अप करना स्टार्ट करेगी। Cooling air from the land rushes takes place. कहते हैं जो ठंडी हवा होती है वो उनकी जगह पकड़ लेगी। The wind therefore blows from the land to sea. कहते हैं इसी को कहते हैं विंड करती है blow land to sea during the night. Night में क्या करती है विंड? ब्लो लैंड से sea, this called the land breeze. और दिन में क्या wind blows sea to land, sea breeze में करता है wind blows sea to land, sea to land. और लैंड में लैंड ब्रीज में करता है wind blows land to sea, called the land breeze. इसी को हम लैंड ब्रीज कहते हैं। वाटर, वाटर क्या होता है, ठीक है। About three fourths of the earth surface is covered with water. Water कहते हैं ज़मीन के अगर चार हिस्से हैं उनमें से तीन हिस्से पानी के हैं तो एक ही हिस्सा खुश्क है। Three fourths of the earth surface covered with water. कहते हैं ज़मीन का तीन से चार, तीन, चार हिस्सों में से तीन हिस्से पानी के हैं और एक ही हिस्सा जो खुश्क है, जहाँ पर पूरी यूनिवर्स रहती है, जहाँ पर पूरा ये दुनिया रहती है, वो एक ही हिस्सा है, तीन हिस्से सिर्फ पानी के हैं। It is found in the rivers, वो रिवर्स वो पाया जाता है पानी कहाँ कहाँ, रिवर्स में, लेक्स में, सीज में, ओशंस में वो पानी पाया। It is also found underground, वो कुछ पानी अंडरग्राउंड भी है जिसको हम ग्राउंड वाटर कहते हैं, ठीक है। It is also present in the it is also present in the air in the form of water vapours. वो हवा में भी पाया जाता है as in the form of water vapours होते हैं। जो वाटर वेपर्स पानी में होते हैं वो वहाँ पर भी पाए, हवा, हवा में भी पाए जाते हैं। आगे substance can be classified into two categories depending on their ability to dissolve in water. कहते हैं अब एक कुछ सब्सटेंस जो क्लासीफाई किए गए हैं टू कैटेगरीज में, एबिलिटी उनकी टू डिसॉल्व द वाटर, जो पानी के साथ डिसॉल्व होते हैं। पहला है इनसॉल्युबल और दूसरा है soluble. Insoluble and soluble. Insoluble substance हम उन सब्सटेंस को कहते हैं जो पानी के साथ घुलते नहीं हैं, जो पानी के साथ मिक्स नहीं होते हैं, उनको हम इनसॉल्युबल सब्सटेंस कहते हैं। जैसे हमने एक पानी का गिलास लिया, उसमें मैंने पत्थरें डाली, फिर मैंने उसको कितने भी देर अगर मैं उसको स्टायर करूँगा, हिलाऊँगा या कुछ भी करूँगा, वो पानी उसमें घुल घुल नहीं, वो कंकर उसमें, वो पत्थर उसमें घुल नहीं जाएंगे, क्योंकि वो इनसॉल्युबल सब्सटेंस है, ठीक है।
लेकिन दूसरा है सॉल्युबल। सॉल्युबल सब्सटेंस हम उसको कहते हैं जो पानी के साथ घुल जाते हैं। जैसे पानी का गिलास मैंने लिया, उसमें मैंने चीनी डाली, शुगर डाला या साल्ट डाला या ग्लूकोज डाला या और कोई चीज़ डाली जो सॉल्युबल होगी, तो जब मैंने उसमें चीनी डाला फिर मैंने उसको स्टायर किया तो वो चीनी कुछ टाइम के बाद उसमें नज़र ही नहीं आएगी। टेस्ट उसका चेंज होगा लेकिन वो चीनी नज़र नहीं आएगी। इसका मतलब वो सॉल्युबल सब्सटेंस है, पानी में वो घुल जाती है, ठीक है। अब इनसॉल्युबल सब्सटेंस हम किनको कहते हैं? Insoluble substance are those substance which are dissolve in which are which are which do not dissolve in water. Insoluble substance are those substance which do not dissolve in water. Insoluble substance हम उन चीज़ों को कहते हैं जो पानी के साथ डिसॉल्व नहीं होता है। फॉर एग्जांपल जो आपकी बुक में दिया गया है, सैंड है, स्टोन है, चॉक एट्सट्रा और इनसॉल्युबल सब्सटेंस, ये सारे इनसॉल्युबल सब्सटेंस है जो पानी के साथ घुलते नहीं हैं। दूसरा है soluble substance. Soluble substance are those substance which are dissolve in water. Soluble substance हम उन चीज़ों को कहते हैं जो पानी के साथ घुलते हैं। फॉर एग्जांपल शुगर है, लेमन है, मिल्क है, सॉल्ट है, एट्सट्रा आर सॉल्युबल सब्सटेंस। इन सारी चीज़ों को हम सॉल्युबल सब्सटेंस कहते हैं, ठीक है। आगे आगे अब इवापोरेशन। इवापोरेशन होता क्या है, ठीक है। इवापोरेशन हम किसको कहते हैं? Water change into water vapours when it heat up कहते हैं। इवापोरेशन हम कहते हैं water changes into water vapour. जब पानी चेंज होगा वाटर वेपर्स में हीट अप होने के बाद उसको हम कहते हैं इवापोरेशन। जब मैंने एक पानी का, मैंने एक पानी का कोई चीज़, मैंने पानी किसी चीज़ में मैंने पानी डाली, फिर उसको हीट अप करना स्टार्ट किया, कुछ टाइम के बाद जब वो हीट अप होगा उसको इवापोरेशन, उसको वेपर्स उठने स्टार्ट होंगे, ऊपर से भाप उठना स्टार्ट होगा, उसको हम कहते हैं वेपर्स। उसी को जो कहते हैं जब हम पानी को हीट अप करने के बाद वेपर्स में, वाटर वेपर्स में चेंज करते हैं, उसको हम कहते हैं evaporation. Water change into water vapours is called evaporation. Changing of water into water vapours is called evaporation. कहते हैं पानी को हम जब चेंज करते हैं किसमें, वाटर वेपर्स में, उसको हम इवापोरेशन कहते हैं। The water vapours being lighter rise up in the atmosphere. कहते हैं जो वाटर वेपर्स होते हैं वो लाइटर हो जाए क्योंकि हॉट होते हैं, वो लाइटर बन जाते हैं और वो एटमॉस्फेयर में चले जाते हैं, ऊपर चले जाते हैं, ठीक है। इवापोरेशन आपको समझ आया होगा। Changing of water into water vapours, changing of water into water vapours is called evaporation, ठीक है। अब है कुछ फैक्टर्स जो इवापोरेशन में, कुछ फैक्टर्स है जो अफेक्ट करते हैं इवापोरेशन में, ठीक है। पहला है टेम्परेचर, दूसरा है विंड, तीसरा है एक्सपोज्ड एरिया, चौथा है ह्यूमिडिटी। पहला है टेम्परेचर, ये कैसे करता है, ठीक है। चलो, when the weather is hot water, when the when the weather is hot, when the weather is hot water get heated and evaporation of water being faster. कहते हैं when the weather is hot, कहते हैं जब वेदर क्लाइमेट समझो वेदर जब हॉट होगा तो वाटर गेट्स हीट अप। कहते हैं जब वेदर हॉट होता है तो पानी भी जल्दी हीट अप हो जाता है, ठीक है। And evaporation of being fast. कहते हैं जिन दिनों फर्ज करो आज धूप अच्छी खासी है, लेकिन जब सन की रेज पानी पे गिरेगी पानी भी जल्दी गर्म होगा और वहाँ पर इवापोरेशन भी जल्दी से होगी, ठीक है। वो जल्दी हीट अप होगा और इवापोरेशन भी जल्दी होगी।
When wet clothes dry faster on sunny days, कहते हैं जिस तरह से हम गीले कपड़े सुखाने के लिए रखते हैं सनी डेज में, जिन दिनों धूप वगैरह होती है वो जल्दी सूख जाते as compare to the cloudy day. अगर जिस दिन आसमान पे बादल होंगे उस दिन भी हम कपड़े सुखाने के लिए रखते हैं तो उन दिनों टाइम लगता है कपड़ों को सूखने में as compare to the sunny days. Sunny days में जल्दी कपड़े सूख जाते हैं, ठीक है। इसी तरह कहता है टेम्परेचर, जिस दिन वेदर हॉट, टेम्परेचर यही कह रहा है कि जिस दिन वेदर जो होगा हॉट होगा, गर्म होगा, उस दिन पानी भी जल्दी हीट अप हो जाता है और इवापोरेशन भी जल्दी से होती है, ठीक है। तो दूसरा है विंड्स। टेम्परेचर आपको समझ होगा कैसे फैक्टर इफेक्ट करता है इवापोरेशन पे। इवापोरेशन पे इस तरह से जिस दिन वेदर टेम्परेचर, जिस दिन खा वेदर का टेम्परेचर, जिस दिन टेम्परेचर अच्छा खासा होगा, वेदर हॉट होगा, उस दिन ज़्यादा इवापोरेशन जल्दी से होती है, ठीक है। ये था टेम्परेचर का। दूसरा है विंड। विंड हमें कैसे इस पे करता है इफेक्टिव इवापोरेशन पे, ठीक है। अब दूसरा हम पढ़ेंगे विंड के बारे में। Evaporation is very fast on a windy days, कहते हैं <clears throat> जिन दिनों विंड होती है उन दिनों इवापोरेशन जल्दी से होती है। कैसे जल्दी से होती है ये हम पढ़ेंगे। This is because wind increase, wind increase the rate of evaporation. कहते हैं वो इस तरह से होता है जो विंड होती है वो इंक्रीज करती है रेट ऑफ इवापोरेशन। कैसे इंक्रीज करती है rate of evaporation? For example, example दिए आपको, एग्जाम्पल में समझ आएगा विंड की वजह से rate of rate of evaporation कैसे इंक्रीज होती है, ठीक है। ये दिया है example, a wet handkerchief under a moving fan, under a moving fan dries fast. कहते आप एक गीली हैंकरचीफ को लो, एक गीला हैंकरचीफ, एक हैंकी को लो, उसको मूविंग फैन के सामने रखो, वो जल्दी से ड्राई, वो जल्दी से सूख जाती है। Then the other inside a room without a fan, कहते और एक हैंकरचीफ लो, उसको कमरे में रखो लेकिन फैन के नीचे नहीं रखना है, तो वो मूविंग फैन के नीचे नहीं रखना है, उसको टाइम लगेगा सूखने में एज़ कंपेयर टू द जो हमने मूविंग फैन के नीचे रखी है, ठीक है। ये आपकी एग्जाम्पल थी कि विंड कैसे इवापोरेशन में इंक्रीज करती है, ठीक है। आपने ये एग्जाम्पल में समझ लिया होगा। हमने दो हैंकरचीफें लेनी है, फ़र्ज़ करो एक हैंकरचीफ को कमरे में किसी साइड पे रखना है, दूसरी हैंकरचीफ को रखना है मूविंग फैन के नीचे, जी फिर देखना है जल्दी से कौन सूख जाएगी। इसका मतलब जल्दी से जो सूख जाएगी, जल्दी से जो मूविंग फैन के नीचे होगी वो जल्दी से सूख जाती है। इसका मतलब रेट ऑफ इवापोरेशन में इसका भी, विंड का भी फैक्टर होते हैं, ठीक है, ये भी है। अब है एक्सपोज्ड एरिया, तीसरा एक्सपोज्ड एरिया होता है जो खुला के हम चीज़ें रखते हैं, ठीक है, एक्सपोज कर, एक्सपोज्ड करके मतलब खुला के। When the expose surface is large, कहते हैं जब एक्सपोज एरिया ज़्यादा होगा the rate of evaporation is faster, जो इवापोरेशन की रेट होगी वो फास्टर होगी, जल्दी होगी। कैसे? The clothes which are spread in the sun for drying, कहते हैं जो कपड़े आप खुला के सन के नीचे रखते हो drying faster than the clothes, वो जल्दी से सूख जाते हैं जो हमने drying dry fast than the clothes वो कपड़े जल्दी से सूख जाते हैं which are fold or hanging above the others कहते हैं वो कपड़े जो फोल्ड किए होते हैं या हैंग करके होते हैं, बाकी अब क्या कह रहा है? कह रहा है कि हमने क्या किया? हमने कुछ कपड़े, हमने कपड़े लिए, हमने उसको, मैं एग्जांपल आपको देता हूँ, हमने दो कपड़े लिए, टॉवल दो हमने दो लिए, एक को हमने खुला के सुखाने के लिए रखा मतलब खोल के, दूसरे को हमने फोल्ड किया, फिर रखा सुखाने के लिए। इसका मतलब जल्दी से कौन सूख जाएगा? जो खुला के होगी। यही कह रहा है, कह रहा है कि the clothes which are spread in the sun for drying कहते हैं वो कपड़े जो खुला के होंगे सन के नीचे, वो जल्दी से सूख जाते हैं, लेकिन वो वाले जल्दी से सूखते नहीं हैं जो फोल्ड या हैंग हुए होते हैं या लटका के कहीं जगह पर होते हैं सुखाने के या फोल्ड किए होते हैं, वो जल्दी से सूखते नहीं होते। इस तरह से एक्सपोज्ड एरिया भी इसका है। अभी चौथा ह्यूमिडिटी। ह्यूमिडिटी हम किसको कहते हैं? जो वाटर, जो एयर में वाटर वेपर्स प्रेजेंट होते हैं उसको हम ह्यूमिडिटी कहते हैं। The amount of water vapours containing contained in the air is called humidity. कहते हैं जो वाटर वेपर्स प्रेजेंट होते हैं एयर में उसको हम ह्यूमिडिटी कहते हैं। The process of evaporation slows down when the humidity rise. कहते हैं प्रोसेस ऑफ इवापोरेशन होती है बहुत स्लो जब ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है। क्यों? एयर में वा, वाटर वेपर्स प्रेजेंट होते हैं। If the air is dry, कहते हैं अगर हवा खुश्क होगी तो process of evaporation becomes faster. Process of evaporation भी जल्दी होती है अगर हवा खुश्क होगी। This is the reason that clothes takes a longer time to dry in the rainy season. कहते हैं यही एक रीज़न है वो कपड़े ज़्यादा टाइम लेते हैं सुखाने के लिए रेनी सीजन में, ठीक है। Whether in the summer season the they dry fast. कहते हैं समर सीजन में कपड़े जल्दी से सूख जाते हैं। क्यों जल्दी से सूख जाते हैं? क्योंकि हवा खुश्क होती है। लेकिन रेनी सीजन में क्या होता है, हवा में वाटर वेपर्स प्रेजेंट होते हैं, वो टाइम लेते हैं रेनी सीजन में सुखाने के लिए। फिर से मैं इन चारों टाइप्स को एक आपको थोड़ा सा शॉर्ट करके बताऊंगा। Temperature, wind and expose area, humidity होता क्या है। टेम्परेचर होता है, कहते हैं जब वेदर हॉट होगा तो रेट ऑफ इवापोरेशन भी जल्दी होगी, क्योंकि पानी जल्दी गर्म होगा और इवापोरेशन भी जल्दी से होगा। ये था टेम्परेचर। विंड कह रहा है कि कहते हैं विंड हम उसको कहते हैं जब विंड, विंड जिन दिनों होती है उनकी, उन दिनों भी रेट ऑफ इवापोरेशन इंक्रीज़ होती है। कैसे इंक्रीज़ होती है? क्योंकि हमने वो एग्जांपल दी कि हमने कहा था एक हैंकरचीफ को मूविंग फैन के सामने रखना है, दूसरे को नहीं रखना है, वो जल्दी से सूख जाती है जो मूविंग फैन के सामने होगी। एक्सपोजर एरिया के एग्जाम्पल भी मैंने आपको दिया। मैंने कहा हमने एक, हमने कपड़े जो हम सन के सामने खुला के रखते हैं सुखाने के लिए, वो जल्दी सूख जाते हैं एज़ कंपेयर टू का जो हमने फोल्ड करके रखे होंगे, ठीक है। ये था एक्सपोजर। ह्यूमिडिटी, जो वाटर वेपर्स प्रेजेंट होते हैं एयर में उसको हम कहते हैं ह्यूमिडिटी। लेकिन उन दिनों रेट ऑफ इवापोरेशन जो होती है वो स्लो डाउन होती है जिन दिनों ह्यूमिडिटी होती है, क्योंकि एयर में वाटर वेपर्स प्रेजेंट होते हैं। जिन दिनों ड्राई एयर होती है, जैसे कि समर में ड्राई एयर होती है, उन दिनों रेट ऑफ इवापोरेशन इंक्रीज होती है, लेकिन रेनी सीजन में रेट ऑफ इंक्रीज नहीं होती क्योंकि उन दिनों वाटर वेपर्स होते हैं एयर में प्रेजेंट। इस तरह से हमें कपड़ों को सुखाने में रेनी सीजन में टाइम लगता है as compare to the sunny day summer season. Summer season में जल्दी कपड़े सूख जाते हैं और रेनी सीजन में नहीं, क्योंकि रेनी सीजन में एयर में वाटर वेपर्स प्रेजेंट होते हैं और समर सीजन में एयर में वाटर वेपर्स प्रेजेंट नहीं होते हैं। कल हम इसको कंटिन्यू।